लोकसभा चुनाव से पहले अमेठी सांसद एवं केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी काफ़ी एक्टिव हो गई हैं। अमेठी का लगातार दौरा कर रही हैं। कुछ दिन पहले ही स्मृति ईरानी मक्का और मदीना का दौरा किया था। उनके दौरे को लेकर कट्टरपंथियों ने जमकर हमला बोला था। मक्का दौरा से क्या स्मृति ईरानी को फायदा मिलेगा? अगर अमेठी में मुस्लिम वोटरों की बात करें तो करीब तीन लाख मुस्लिम वोटर पूरे जिले में हैं। ऐसे में क्या स्मृति ईरानी का मक्का मदीना दौरा मुस्लिम वोटरों पर सकारात्मक प्रभाव डाल पाएगा? दूसरी तरफ राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, जो न्याय यात्रा अमेठी से भी होकर गुजरेगी। ऐसे में राहुल गांधी स्मृति ईरानी की मुसीबत बढ़ाएं, इससे पहले अमेठी अपना गढ़ मजबूत करना चाहती हैं। अमेठी जिले की तिलोई विधानसभा सीट पर सबसे ज़्यादा मुस्लिम वोटर हैं। तिलोई सीट पर बीजेपी का विधायक यहां से मयंकेश्वर शरण सिंह 2022 का चुनाव जीते हैं। इस सीट से मुस्लिम वोटर ज़्यादा होने के कारण बीजेपी की जीत ये बताती है कि अल्पसंख्यक भी बीजेपी के साथ है। तिलोई सीट पर करीब एक लाख इकतालीस हज़ार मुस्लिम वोटर हैं। इसके बाद जगदीशपुर विधानसभा सीट पर मुस्लिम वोटर हैं। इस सीट पर पचानवे हज़ार मुस्लिम वोटर हैं। यहाँ से भी बीजेपी के सुरेश कुमार विधायक हैं। फिर गौरीगंज विधानसभा सीट आती है, यहाँ पर करीब पैंतीस हज़ार मुस्लिम वोटर हैं। इस सीट पर सपा के राकेश प्रताप सिंह विधायक हैं। सबसे ज़्यादा आखिरी में अमेठी विधानसभा सीट आती है। इस सीट पर लगभग बाईस हज़ार मुस्लिम वोटर हैं। यहाँ से सपा की महाराजी प्रजापति विधायक हैं। ऐसे में साफ है कि जहाँ दो सीट पर बीजेपी का दबदबा है तो वहीं दो सीट पर सपा का दबदबा है। इसी वजह से यहाँ पर अमेठी सीट को लेकर इस बार इंडिया अलायंस में भी घमासान मच सकता है, क्योंकि अमेठी सीट पर अखिलेश यादव विधानसभा चुनावी नतीजों के बाद दावा कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ स्मृति ईरानी ने पहले से अपनी मजबूती को बनाए रखने के लिए कई ठोस कदम उठाए हैं। अब पिछली बार जो वह जीती थी तब पचपन हज़ार वोटिंग का डिफरेंस था, यानी कि पचपन हज़ार मार्जिन से स्मृति ईरानी की जीत हुई थी। लेकिन इस बार तो सवाल ये भी बना हुआ है कि राहुल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ना चाहेंगे भी या नहीं। इस सवाल का जवाब अभी तक राहुल गांधी ने खुद नहीं दिया है, लेकिन हाँ, उनके कार्यकर्ता चाहते हैं कि राहुल इस सीट से चुनाव लड़ें और अगर राहुल ना लड़े तो प्रियंका गांधी ही लड़े, यानी गांधी परिवार से ही कोई इस सीट से चुनाव लड़ता नजर आए। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।